Hello everyone, I am here once again with new video of computer. So take out your computer book and open page number 41 for the lesson 4 Advanced Features of Word Processor second. Okay, case start करेंगे। MS Word is one of the most popular word processing application software. MS Word हमारा किस तरह का सॉफ्टवेयर होता है? ये हमारा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है। बच्चों, हम लोगों ने प्रीवियस चैप्टर में इसके बारे में डिटेल में डिस्कस किया था। सो स्टार्ट करेंगे how to open Word. MS Word को कैसे ओपन करेंगे? Firstly click on start button, then click on all apps, after that click on Microsoft Office 2013 and last click on Word 2013। In this way आपका माइक्रोसॉफ्ट वर्ड ओपन हो जाएगा। Next topic is insert a paragraph. बच्चों, आपने इसे ऑलरेडी कंप्लीट कर लिया है एज ए लैब वर्क। देखते हैं बच्चों, आपने जो डॉक्यूमेंट बनाया है वहाँ पर कोई भी पिक्चर्स को इंसर्ट करना होता है तो आप कौन-कौन से स्टेप को लेंगे। Firstly click on insert tab, then click on pictures from the illustration group. जैसे ही क्लिक करते हैं आपकी स्क्रीन पर इस तरह के पिक्चर्स अवेलेबल हो जाते हैं। यहाँ से आपको जो भी पिक्चर अच्छे लग रहे हैं उस पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको बेटा क्या करना है, यहाँ पर देखिए इंसर्ट ऑप्शन दिया है, आपको इस पर क्लिक करना होगा। जैसे ही क्लिक करेंगे आप देखेंगे कि आपका जहाँ पर डॉक्यूमेंट है वहाँ पर आपके पिक्चर इंसर्ट हो गए होंगे। ओके, तो इस तरह से आपके डॉक्यूमेंट में पिक्चर को इंसर्ट किया जाता है। Move on next page. This is a next topic, insert a word art. Firstly हम ये जान लेते हैं वर्ड आर्ट क्या होता है। Word art is decorative text that you can add a document. Okay, word art क्या होता है, हमारे टेक्स्ट को डेकोरेटिव वे में क्या करता है, हमारे टेक्स्ट को शो करता है। You can make, तो बच्चों आप इसको क्या कर सकते हैं, इसका फॉन्ट साइज भी चेंज कर सकते हैं, इसका कलर भी चेंज कर सकते हैं। ओके, तो आइए हम जानते हैं इसे कैसे ऐड करेंगे। Firstly click on insert tab. बच्चों आपको पहले भी बताया जा चुका है कि अगर आप अपने डॉक्यूमेंट में कुछ भी ऐड करना चाहते हैं तो फर्स्टली आपको क्लिक कहाँ करना होगा, इंसर्ट टैब पर। Click on the word art from the text group. The word art gallery appears on the screen. Okay, select the style from the gallery edit. Word art text dialog box appear on the screen. Okay बच्चों, जैसे ही आप वर्ड आर्ट पे क्लिक करेंगे तो आपकी स्क्रीन पर इस तरह का शो होगा। ओके, ये आपके टाइप्स ऑफ वर्ड आर्ट हैं। यहाँ से आपको जो भी अट्रैक्टिव लगते हैं उसको आप क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे बेटा आपकी स्क्रीन पर इस तरह से शो होगा। यहाँ पर ही आप अपनी टेक्स्ट को क्या करते हैं, राइट करते हैं, टाइप करते हैं। टेक्स्ट को टाइप करने के बाद अगर आपको फॉन्ट साइज चेंज करने की नीड है तो फॉन्ट साइज को आप चेंज करेंगे। आफ्टर चेंजिंग फॉन्ट साइज आप बेटा कहाँ क्लिक करेंगे, ओके बटन पर। जैसे ही क्लिक करते हैं आपका टेक्स्ट क्या हो जाता है, वर्ड आर्ट हुआ आपको नज़र आता है।
ओके बच्चों, तो इस तरह से हम वर्ड आर्ट करते हैं। Next topic is page border. Page border क्या होता है? Page borders are just another way that can decorative your Word documents. Okay, ये दूसरा ऑप्शन होता है हमारे डॉक्यूमेंट को अट्रैक्टिव बनाने के लिए। You can add page borders of different style, colour, sizes and art. Okay, तो बच्चों हम अपने डॉक्यूमेंट में पेज बॉर्डर को कैसे ऐड करेंगे, चलिए देखते हैं। Firstly click on the design tab. Page border को ऐड करने के लिए फर्स्टली आपको कहाँ क्लिक करना होगा? डिजाइन टैब पर। Then click on page borders from page background. Okay, फिर आपको पेज बॉर्डर पे क्लिक करना होगा। ये आपको मिलेगा पेज बैकग्राउंड पर। Choose your desired style, colour and width for the border. Okay बच्चों, जैसे ही आप पेज बॉर्डर पे क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर इस तरह से ये शो होगा। ओके, ये आपका पेज बॉर्डर ऑप्शन है, यहीं पर इसकी विड्थ दी गई है, इसकी चौड़ाई है, इसकी लंबाई, आप यहाँ से इसको सेट करेंगे। ओके, ये पेज बॉर्डर का कलर है। ओके बच्चों, ये आपका पेज बॉर्डर केवल इस तरह का पेज बॉर्डर नहीं होता है, ये अट्रैक्टिव होता है, ये कलरफुल भी होता है। ओके, इस पर आर्ट हुआ भी होता है। जैसे यहाँ पर ये पेज बॉर्डर में आप एप्पल का भी यूज कर सकते हैं, आइसक्रीम का भी यूज कर सकते हैं, ट्रीज का भी यूज़ कर कर सकते हैं। यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन दिए होते हैं। ओके, तो आपको यहाँ पर जो भी अट्रैक्टिव लगता है उस पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद बच्चों आपको कहाँ क्लिक करना होता है, लास्ट में ओके बटन पर जैसे ही क्लिक करेंगे आप देखेंगे कि आपके डॉक्यूमेंट के किनारे किनारे पर आपको पेज बॉर्डर हुआ मिलेगा। ओके, इस तरह से। ओके बच्चों, if you want to view text you can look it in preview window. Okay, अगर बच्चों आपको ओके करने से पहले अपने पेज बॉर्डर को देखना है तो वहाँ पर आपको प्रीव्यू ऑप्शन भी शो होगा। देखते हैं, ये है आपका प्रीव्यू ऑप्शन। ये इस तरह से ये कॉर्नर पे प्रीव्यू ऑप्शन भी शो होता है। यहाँ से आप देखते हैं कि आपने जो पेज बॉर्डर किया है वो देखने में अट्रैक्टिव है या नहीं। आप यहाँ से इसे चेंज भी कर सकते हैं। ओके, तो इस तरह से बच्चों हम अपने डॉक्यूमेंट में पेज बॉर्डर को ऐड करेंगे। Next page colour. Page colour भी आपको ऑलरेडी बता दिया गया है। पेज कलर के लिए बच्चों आपको सबसे पहले कहाँ पर क्लिक करना होगा, पेज लेआउट पे क्लिक करेंगे। Then click on page colour option in the page background group. Okay, page background group पे ही आपको पेज कलर ऑप्शन मिल जाएगा। ओके बच्चों, जैसे ही पेज कलर ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपको इस तरह से कलर ये आपकी स्क्रीन पर शो होगा। यहाँ पर आपको जो भी कलर अच्छा लगे, जो भी कलर आपको ऐड करना हो यहाँ से क्लिक करेंगे। जैसे यहाँ पर येलो कलर ऐड किया गया है, इसी तरह से आपकी स्क्रीन पर ये कलर शो होते हैं। इस तरह से आपके जो पूरा डॉक्यूमेंट होता है वो पूरा क्या हो जाता है, कलरफुल हो जाता है। ओके, I hope बच्चों आपको समझ में आया होगा। आइए हम इससे रिलेटेड एक्सरसाइज को कंप्लीट करते हैं। First exercise fill in the blanks. बच्चों आपको इसे बुक में ही कंप्लीट करना है।
You can insert a picture which you have in your file. First में आपको क्या फिल करना है? फाइल। वर्ड आर्ट is अभी आपको बताया गया है डेकोरेटिव टेक्स्ट। सेकेंड में आपको डेकोरेटिव फिल करना है। सी में आपको फिल करना है page border are just another way that can decorate your Word documents. Okay, तो किड्स आपको थर्ड में क्या फिल करना है? Page border. D, you can group shapes together. Fourth में आपको टुगेदर फिल करना है। एंड ई में M S Word is a किस तरह का सॉफ्टवेयर होता है बच्चों? ये आपका word processing सॉफ्टवेयर होता है। तो आपको फिफ्थ में word processing सॉफ्टवेयर फिल करना है। Move on next page for the next exercise. Next exercise is check the correct answer. Okay, first is page colour in M S Word is used. Colour the whole page. Okay, page colour का यूज हम पूरे पेज को कलर करने के लिए करते हैं। तो फर्स्ट में फर्स्ट पर क्लिक करना है। A decorative text that you can add to a document is called word art. Okay, हमारे टेक्स्ट को डेकोरेटिव करने के लिए हम किस ऑप्शन का यूज करते हैं? वर्ड आर्ट का। C, M S Word is use to write text. M S Word का मोस्टली यूज बच्चों हम लोग टेक्स्ट को राइट करने के लिए करते हैं, डॉक्यूमेंट को बनाने के लिए करते हैं। लास्ट, ए पिक्चर और text that appear behind documents contents is called. Okay बच्चों, हम लोग आगे पढ़ेंगे तो जानेंगे हम जो डॉक्यूमेंट लिखते हैं उसके पीछे जो अनदर टेक्स्ट शो होता है उसे हम क्या बोलते हैं? वाटर मार्क बोलते हैं। तो लास्ट में आपको कहाँ पर टिक करना है? वाटर।